खेलो दोस्तों सुआगत आपका पेपर एकर की यूटीब चैनल में और आज हम सुरू करने जा रहे हैं बी ए फर्ष्ट इयर का पेपर नंबर आपका जो हिंदी का पेपर है वो करने जा रहे हैं एका जो आपका पर हंदि का स्वरूप उद्देश और छेत्र के कार्याले हिंदी तथा सामान हिंदी का इसमें आपको संबंध पता कर मिलेगा और कार्याले हिंदी की संबाबनाय जो होती है बो इसको आपको पढ़नी है और कार्याले कारेकलाप की संबाब सामान जो है जानेकारी हमको यहाँ पर पढ़ने को मिलेगी ऐसे ही हमारा जो हिंदी होगी उसमें अर्व हम परिवासिक बढिंठ करतें हैं जो सब्दा включ करते इसके बारे में इसको पढदना है तो सब्दा कि नुद्र कलिंगु और मुते हैं यहां को पढ़ने को मिलेगा इसे कर्याले हिंदी की नाम संबोधन आधी प्रशाष्णिक और बिदिक सब्दावली जो होती है वह हमें इसमें पढ़ने को मिलेगी तो जो next आपका क्या है अर्द सरकारी पत्र आते हैं कार्याले के आदेश आते हैं परिपत्र अधिसूचना और कार्याले ग्यापन इसी प्रकार से आपके बिग्यापन जो होते हैं वो निविदा और संकल्प और प्रेस बिग्यापति यह सब क्या होता है यह सब चीजों को हम इसमें पढ़ रहे हों प्रारूपन टिपडन और शंक्षेपन पल्लवन और प्रतिवेदन से संबंदित क्या होगी आपकी एकाई नंबर 5 चार सोरी ठीक है इसमें हम पढ़ रहे होंगे प्रारूपन का अर्थ क्या होता है सामान ने उसका पर्चे क्या है प्रारूपन लेखन की पदति क्या होती है ठीक है इसमें हम क्या पढ़ रहे होंगे प्रारूपन का अर्थ सामान ने पर्चे प्रारूपन लेखन की पदति बैसे ही टिपड़न का अर्थ क्या होता है और सामाने पर्चे क्या होता है टिपड़न का लेखन की पदती क्या होती है या टिपड़ और टिपड़ी में अंतर क्या होता है ठीक है यह सब हम क्या पढ़ रहे होंगे एकाई फूर्थ में पढ़ रहे होंगे और क्या का आर्थ उसी प्रकार से परिचे सिद्धान्त और निवंद लेखन में अंतर हम पढ़ेंगे प्रतिवेदन का आर्थ हम पढ़ेंगे सामान ने परिचे और प्रियोग हम यहां से पढ़ रहे होंगे ठीक है नेक्स्ट जो हमारी यूनिट है नेक्स्ट आपकी एकाई है एकाई नमबर पांच एकाई नमबर पांच जो है हमारी उसमें हम क्या पढ़ रहे होंगे एकाई नमबर पांच में हम पढ़ेंगे हिंदी वासा और कंप्यूटर का विकास किरम ठीक है हिंदी वासा और कंप्यूटर का जो विकास है वो किरम हम पढ़ रहे होंगे इसमें हम कंप्यूटर का सामाने पर्चे पढ़ेंगे और कंप्यूटर का इतिहास क्या था वो पढ़ेंगे कंप्यूटर में हिंदी का भविष्ट्री क्या था यह चीज हम पढ़ेंगे नेक्स्ट हम क्या पढ़ रहे होंगे इसमें जो हमारी यूनिट है च्छटी यूनिट होगी इसमें हम पढ़ेंगे हिंदी भासा में कंप्यूटर का प्रद्योगी की ठीक है तो इसके अंदर कौन-कौन से टॉपिक आपको पढ़ने के मिलेंगे पढ़ने के लिए वह है चीज भी हम यहाँ पर पढ़ेंगे और जो अगली हमारी यूनिट है साथ मी यूनिट साथ मी यूनिट में हिंदी भासा और यी सिक्षन हम पढ़ रहे होंगे ठीक है हिंदी वासा और यी सक्षन हम पढ़ रहे होंगे इसमें इंटरनेट पर उपलब्द पत्र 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 आपकी साथ में पढ़ रहे होंगे ऐसे एक यूनिट और है आपकी लास्ट यूनिट है यह आपकी unit number 8 unit number 8 में आप क्या पढ़ेंगे इसमें पढ़ेंगे हम hindi computer टंकन यानि कि जो typing होती है hindi computer की hindi में जो typing होती है उसके बारे में और sword hand का सेद्धान्तिक पक्ष जो sword hand होता है उसका सेद्धान्तिक पक्ष हम पढ़ेंगे और hindi side में सोध क्या है वो चीज़ां हम यहां पर पढ़ रहे होंगे ठीक है 8 में 1 ऐसे हिंदी वासा के बिबिन font क्या होते है ठीक है जो हिंदी वासा के बिबिन font होते है वो हम यहां पर पढ़ रहे होंगे ऐसे यूणी code speech to text प्रतियोग की बोलने से text है ना लिखना ये सब कैसे होता ये सब हम पढ़ेंगे हंदी PPT कैसे बनती है slide और poster निर्माण कैसे किया जाता यह हम unit number 8 में पढ़ रहे होंगे सोध के प्रकार क्या होते हैं साहितिक सोध का उद्देश क्या होता है अब देखिए जो बीए फेश्ट येर है उसका जो सेकेंड सेमेश्टर है इसमें क्या है इसको हम हमने किस से cover किया है इस वाले पूरे paper को हम optional से ये सारी unit जो है हम cover करने वाले हैं हम इसमें बहुत आपको बहतरी जटे हुए बहुत इकल्पी प्रेशन आपको इसमें कराएंगे जो आपकी परिक्षा में बहुत ही महत्वपूर साबित आपके लिए होंगे ठीक है तो इस से जोड़ने के लिए आप क्या करेंगे इस बारी पूरी प्लेश्ट को आप फॉलो करेंगे ठीक है ये आपका जो था सिलेवस था इसके बारे में मैंने आपको बता दिया है अब इसकी जो unit बाइस हम क्या है वीडियो बनाएंगे और उसके जो है लगवाग 50, 100 जो भी कुर्शन रहेंगे वो आपको कराए जाएं है अँछने वाग